last class mei, मैंने आपको financial management पढ़ाना始ureau किया था। जहां पर मैंने आपको बताया financial management क्या होता है, financial management क्या को meaning बताई, मैंने आपको बताया था कि financial management का role या importance किया है, objective wealth maximization is, जैसा मैंने बताया और फिर मैंने आपको क्या किया अलग जगता रहके financial management ke decisions बताए, जब से लास क्लास पर हमारा जो डिसकेशन था वह इंवेस्टमेंट डिसीजन पर था कि भाई सब पैसे कहां लगाए जाएं है ना आज हम लोग नेक्स्ट डिसीजन मेकिंग पर आते हैं आज की क्लास में हम लोग देखते हैं कि अगर आज आप एक बिजनेस्मेन हो तो आप system क्या दोगे डेखो जब आप investment डिसीजन दे रहे थे तो उसमें क्या हो राक तो इन्वेस्टम Melbourne डिसीजन जब पढ रहे जैसे रेस कर सकते हो आप डिवेंचर सेल कर सकते हो आप बैंक दोन दे सकते हो आपको यह डिसाइड करना है कि कहां से कितना फंड उठाना है नॉर्मधी क्या होता है दो ही सोर्स होते हैं फाइन्स के एक होता है ओन्ड फंड जिसे ओनर्स फंड बोलते हैं और दूसरा होता है borrowed fund जैसे कि जो share capital होता है company को जो equity share होता है यह retained earning होता है retained earning मतलब होता है undistributed profit जो अभी बाटा नहीं गया as a saving रखा गया है जो undistributed profit होता है यह owners fund मनाता है और जो debenture होते हैं loan होते हैं bond होते हैं इसा borrowed fund मनाते हैं तो जो finance manager रहता है उसका यही concern रहता है कि कितना owners fund यूज करें तब कितना वो share capital ये retain earning का पैसा इस्तेमाद करें और कितना borrowed fund इस्तेमाद करें तो जब यह decision देना चाहेगा कि उसे कितना खुद का पैसा और कितना borrowed fund यूज करना है तो इस पे कई factors उन पे इस पे impact डालते हैं सबसे प्यादा impact जो डालता है वो डालता है cost यहां पर cost का मतलब है cost of raising finance कहने का मतलब बिसिकली यह है कि suppose करो आपकी requirement है मांदो 10 लाक रुपे की आपकी requirement है 10 लाक रुपे की ठीक है अब बैंक से जब 10 लाक मांगने जाते हो तो बैंक बोलता है 12% इंट्रेस्ट चार्ज करेगा ठीक है और जब आप share issue करते हो तो आपको कोई इंट्रेस्ट पे करने की ज़रूती नहीं नो इंट्रेस्ट तो ज्य इस को होता है ज्यादा खत्रा होता उधार देने में क्योंकि जब आप उधार जेंदे तो आपकी जिम्मेदारी बन जाती है पैसा पे करने की तो अगर आप high risk देने के mood में हो आप उधार के पैसे में काम करो पारोड फंड का यूज करो और अगर आपको ज़ग रहा है कि आपके business में money का inflow कितना है हमेशा याद रखना जिस company का cash flow बहुत अच्छा होता है good cash flow होता है वो अक्सर जो काम है वो depth लेकर करती है उधार लेकर करती है क्योंकि उसको पता है उसने जितना भी उधार दिया है उसको pay कर देगी आराम से pay कर देगी लेकिन अगर आपका uneven cash flow य जादा बेटर रहेगा आपके लिए तो देखो तीन पॉइंट मैंने बता है सबसे प्याजा तो जब आप financing decision दे रहे हैं तो decision में दो ही चीज़ है या तो आप उन्ड फंड देना चाहरे हो और अब खुद का पैसा लगाओगे या तो बोरोड फंड लगाओगे अब सवाल यह उठता है कि करे क्या खुद का पैसा लगा दे भाईया कि उधार का पैसा लगाए आपको यह बात समझनी होगी तो जैसे सबसे पहले हम कॉस्ट की बात करें जैसे मैंने बोला जहां ज़्यादा खर्चा बैठे उसको मत यूज करना अगर दो लोन ओन फंड का यूज कर ठीक है और जहां पर लो रिसके मां बहुरूर्ण फंड करते हैं ठीक डेन कैश फ्लो पोजिशन अगर आपकी कैश फ्लो पोजिशन बहुत अच्छी है तो अप उधार दे के काम करो कैश फ्लो पोजिशन खराब है तो आप ओन फंड लगाओ जैसे क्या है आप पूरे आप बाट सकते हो किसी के साथ तो आप एक्विटी का यूज करो और भी शेयरोल्डर बनाना है बनाओ कोई रिक्कत नहीं है आपको सिर्फ यहां पर यही करना है आपको क्या करना है एक कंपेरिटिव एनदिस करना है कि आपको खुद का पैसा चाहिए कि उधार का तो कॉस खुदब होता है कोस्ट और एंजिंग फाइन संच करने की कॉस्ट को भूलते हैं फ्लोटेशन कॉस्ट इसमें सिर्फ क्या होता है यह बात याद रखना कि अगर सपोर्श कर आपको मैं एक्जांपल दे रहा हूँ आपको चाहिए पाच करोर रूपै अब इस पे ब्रोकर ह और जो बैंक वाला है वो बोलता है कि भीया 5 करोड मैं आपको लोन दे दूगा प्रोसेसिंग फीस जो है बैंक वाले अपना कुछ चार्जेस काटते हैं वह वन परसेंट होगी तो आपको अरेंजमेंट पे ज्यादा सस्ता क्या पढ़ रहा है बैंक ज्यादा सस्ता पढ़ र होता है कि आपके fixed expenses ज्यादा होंगे तो कभी depth मत लो आप owners fund का use करो क्योंकि आप ज्यादा समय तक सह नहीं पाओगे और उधार बाद में निचुका आपाए तो आप serious trouble में फस जाओगे तो अगर आपके fix cost बहुत हाई है तो याद रखना खुद का पैसा लगाना fix cost लो है तो उधार के पैसे से काम करो दें capital market की position देख लो जैसे बूम पीरिट चलता तो शेर बस शेर अराम से बिखते हैं तो बेटर है कि आप own fund मतब शेर बेच लो लेकिन depression period में शेर नहीं बिखते हैं तो आप zone देकर काम करो तो यह सारे financing decision होते हैं जो आपको देने पढ़ते है आपको यह सारे decision समझा गया होंगे अब अभी आपने क्या-क्या decision दे दिया है investment decision दे दिया आपने financing decision दे दिया और यह तीसरा decision जो आप देने जाएंगे वो decision क्या जाएगा dividend decision dividend decision मतलब आप जो business चजा रहे हो मान दो उसमें अगर profit हो गया तो आप उस profit का कर क्या रहे हो उस profit को आप distribute कर दे रहे हो बाट दे रहे हो यह भी बहुत जरूरी है क्योंकि बहुत सारे आप कहां shareholder है और वो आपके business से जुड़े है इसलिए क्यों को profit में से हिस्सेधारी चाहिए तो आप देख लो आपको जरूरत पड़े तो distribute कर दो profit को नहीं तो आप reinvest कर दो business में reinvest करने को plug back भी कहते है तो basically जो dividend decision होता है यह देखने के लिए होता है कि surplus one को distribute किया जाए कि नहीं किया जाए जो firm का profit होता है वो क्या होता है अलग अलग parties में distribute होता है जैसे creditors में, employees में, debenture holder में, shareholder में सम में ब आपको यह देखना है कि आप इस वो pay करोगे कि re-back वापस business में लगा दोगे जैसे क्या होता है creditors होते इंको तो पैसा pay कर नहीं करना है ठीक है जो बचता है वो shareholder में बढ़ जाना चाहिए अब यहावे finance manager यह company के director decide करते है कि क्या dividend बाटा जाए या उसे retained earning के आप हम में र बहुत ज्यादा है बहुत तगड़ी है तो high rate of dividend declare करो देखना आपकी earning अगर कम है तो आप low rate of dividend declare करो बहुत simple सी बात है दूसरी चीज़ा आप earning stability देख लो यह earning stability का basically मतलब होता है कि जो कंपनिया स्मूथ यह stable earning करती हो high rate dividend देती है और जिन कंपनियों के earning unstable होती हो low rate of earning low rate of dividend देती है यह earning नहीं इसको काट के dividend दिख लेगा लें cash flow position की भी बात करते हैं देखो यहाँ पर आप यह याद रखना जब आप dividend पे करोगे तो company से cash बाहर निकलेगा तो अगर आपके surplus cash हो तभी आप जागा dividend बाटना लेकिन अगर cash की shortage हो तो मत बाटना dividend then growth opportunity देख लो dividend का मत जब होता है वो part of profit जो shareholder में बाटा जाता है पार्ट ऑफ प्रॉफिट विच कैन बी distributed पता जा गए यह नहीं पता है और सर बोलते जा रहे हैं प्रॉफिट का वो part जो distribute किया जा सकता है ठीक है अब जैसे growth opportunity की बात करते हैं अगर आपके बहुत अच्छे growth के opportunity है तो जीतना profit कमा रहे हैं उसको reinvest कर दो यह बिजनेस में है ना और अगर ऐसा भी कोई growth का chance नहीं तो distribute कर दो profit को दिक्कत क्या है then stability की बात करते हैं जैसे कुछ company होती है stable dividend policy follow करते हैं मतब यह कि profit कम हो या जादा हो अपनी reputation बनाया रखने के लिए अच्छा dividend देते हैं ठीक है then taxation policy देख जो अगर याद रखना government tax rate बहुत ज़्यादा रखिये कंपनियों पर high tax rate रखिये तो आप जो dividend pay करोगे क्योंकि वह income है तो उस पर क्या होगा tax लग जाएगा तो आप less dividend pay करो जब tax rate हाई हो और उल्टा कर दो wise versa जब tax rate low हो low tax rate हो तो dividend करेट क्या करो बढ़ा दो ठीक है आई होप यह बात आपको समझ आ गई होगी और कहीं कोई दिकत नहीं गई होगी ठीक डेन बात आती है capital market consideration भी देख जो पनाएगा है आप उनका भी धियान रखो dividend बाठते समय जैसे प्रोविजन है कि आप डिविडेंट सिर्फ अपने profit में से दे सकते हो तो प्रॉफिट हो तभी डिविडेंट देना प्रॉफिट ना हो तो नहीं देना ठीक है धियान रखना फिर कई बार contractual constraint रहते अब यह बैंक की terms and condition होती है जैसे आपका बैंक में बहुत ज्यादा पैसा बकाया है तो रिस्टिक्शन लगा देते हैं कि भाई आप भी प्रॉफिट मत बाटो पैसे हमारा लोन पे करो ठीक है आखरिय स्टॉक मार्केट रियक्शन अगर स्टॉक मार्केट उचाल पे तो बहुत अच्छी खबर है बाटो डिविडेंड और दोग जुडेंगे जेकिन अगर स्टॉक मार्केट गिरा तो डिविडेंड मत बाटो तो अब इसको एक बार लेक्शर को दो बार सुनना और एक दम अच्छे से पढ़ देना यह लेक्शर नंबर टू है यहां पर आपको अगजे देना है यह करो अगजे देक्शर में थर्ड देक्शर में मैं आपको आगे एक कंसेट बताओ